फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए आम के मुरब्बे की रेसिपी लेके आई हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए मुरब्बा बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 300 ग्राम कटा हुआ ये आम लिया है। आम को अब हम तीन से चार मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। स्टीम करने के बाद फिर हम चेक करेंगे जो आम हल्का सा पक गया हो। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे हम चम्मच की मदद से या चाकू की मदद से चेक कर लेंगे। उसके बाद हम आम को थोड़ी देर तक पंखा में या धूप में 10 से 15 मिनट के लिए सुखा लेंगे। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने आधा चम्मच मेथी दाना लिया है, एक चम्मच हम जीरा लेंगे, दो चम्मच हम सौंफ लेंगे और इन सबको अच्छे से रोस्ट करेंगे। इन्हें तब तक रोस्ट करेंगे जब तक कि इनसे अच्छी खुशबू ना आ जाए। इसे लगातार चलाते हुए रोस्ट करना है। रोस्ट हो गया है तो अगर तो हम इसे पीस कर रख लेंगे। ये मैंने 200 ग्राम चीनी लिया है, जिसमें आम को डाल देंगे और गैस को ऑन कर देंगे और इसे चलाते हुए पकाएंगे। 300 ग्राम में हमने 200 ग्राम चीनी लिया है। जब ये हल्का मेल्ट हो जाए तो इसमें हम आधा चम्मच नमक डाल देंगे और ये मसाला जो मैंने तैयार किया था उसे पीस कर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हम अभी मीडियम ही रखेंगे। जब ये पकने लगे तब अब हम इसमें आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, जिससे कि कलर अच्छा आ जाए। और थोड़ी देर के लिए इसे और पकाएंगे। अब इसमें आधा चम्मच हम कलौंजी डाल देंगे। और एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है और मुरब्बा भी तैयार हो गया है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।